में दिन भारती के सभी दर्शकों को सुप्पिल वर्मा का बहुत बहुत नमश्कर दोस्तों आज हम आम का अचार बनाने जा रहे हैं आम का अचार सभी को बहुत पसंद आता है और गर्मियों के मसम में इसे घर-गर्मे बनाए जाता है तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है आम का अचार आम का अचार बनाने के लिए हमने 3 किलो गुठली वाले आम लिये हैं आम के इस तरह के छोटे टुकड़े हमने कटा लिये हैं टुकडो को अच्छे से पानी से 3-4 बार धो लेना चाहिए उसके बाद हमने इसे पानी से निकाल लिया है और इस तरह से एक कपड़े पे फैला दिया है इसे कम से कम एक घंटे के लिए हमें धूप में रखना होगा जिसे कि हमने जो पानी से धोया है वो सारा मौस्चर इसके उपर से सूख जाए आम के टुकडे सूप चुके हैं, हमने इसे धूप से हटा के एक थाल में रख लिया है अब हम इसमें डालेंगे चार चम्मच हल्दी पाउडर छे चम्मच नमक और तीन मड़े चम्मच सरसोखा तेल अब इन सब को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे मिक्स करने के लिए हमने दो चम्मच ले ली है और इसे इस तरह से मिक्स करते जाएंगे जिससे की हर आम के टुकडे पर हल्दी नमक और तेल अच्छी से लिपट जाए आम के टुकडों को हमने एक मरतबान में शिफ्ट कर दिया है इस पे हम दो बड़े चम्मच सरसो का तेल और डालेंगे अब मरतबान का धकन लगा के इसको दो दिन के लिए हम धूप में रख देंगे दो दिन के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें कितना पानी नीचे आ चुका है आम के टुकडों ने पानी चोड़ा है अब हम इन टुकडों को इस पानी में से निकाल लेंगे ये पानी हमें नहीं चाहिए क्योंकि अचार में अगर ये पानी रह जाता है तो अचार जल्दी खराब हो जाता है अब इसे एक बड़े पराद में हम निकाल लेंगे आप देख सकते हैं कि कितना पानी आम के टुकड़े ने छोड़ा है अब एक दूसरे बरतन में मैं ये टुकड़े निकाल निकाल के रख रही हूँ हमें इसका पानी ने चाहिए सिर्फ टुकड़े हम निकालेंगे सबी आम के टुकडे हमने एक दूसरे परात में शिफ्ट कर लिये हैं और आप देखिए कि कितना पानी इसने छोड़ा था ये पानी हम फेक देंगे अचार में हम जो मसाले डालेंगे वो इस फ्रकार है मेथी और राई को हमने पहले अच्छे से धोके और धूप में सुखा के उसके बाद हमने मसाले के लिए इसका इस्तमाल किया है और हमें चाहिए दो छोटे चमच कलोंजी 25 ग्राम कुटी हुई लाल मिर्च ये तीखी लाल मिर्च है और 25 ग्राम कश्मीरी लाल मिर्च या देगी लाल मिर्च ये अचार को एक अच्छा कलर देगी मेथी, सौफ और जीरा को हम हलका सा भून लेंगे उसके बाद राई के साथ इन सभी मसालों को मिलाके ग्राइंडर में पीस के एक पाउडर त्यार करेंगे मसालों को हमने हलका सभून लिया है अब इन्हें ठंडा होने के बाद एक मिकसर रेंडर जार में हमने डाल दिया है और साती साथ इसमें डाल देंगे राई और इन सभी मसाले पिसके त्यार हो चुके हैं अब इस पिसे हुए मसाले को हमने एक बड़ी परात में डाल दिया है अब हम इसमें डालेंगे नमक, हल्दी, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च और कलोंजी सबी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं अब इसमें हम 200 ml सरसू का तेल डालेंगे सरसू का तेल हम कच्चा ही इस्तमाल करेंगे इसको पका के इस्तमाल नहीं करेंगे सीधे बॉटल से मैं इसमें डाल रही हूँ क्योंकि जब हम आम का अचार बनाते हैं तो उसमें सरसुक अतीखा जार वाला तेल बहुत अच्छा लगता उसका टेस्ट और अचार बने में कम से कम एक मेने का टाइम तो लगता ही है तो सभी मसाले और तेल धूप में ही बहुत अच्छी तरह से पक जाते हैं तेल को भी मसालों के साथ अच्छे से मिला लेते हैं, अब हम इसमें आम के टुकड़े डालेंगे, मसालों के साथ आम के टुकड़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, इस तरह से हमें मिक्स करना है कि हर आम के पीस पर मसाले अच्छी तरह से लिपट जाएं, आप देख सकत जिसमें हमने पहले आम की टुकड़ों को रखा था उसे हमने दुबार से这 धोके साफ करके और धूप दिखा के रख लिया है जिसमें हम अचार त्यार करेंगे सारे आम की टुकड़ों को हमने मरतबान में शिफ्ट कर दिया है अब इसमें 100 ml सर्सो का तिल ओर डालेंगे मरतेबन का धकन लगा देंगे और इसे दो दिन के लिए फिलहाल धूब में रख देंगे दो दिन के बाद आप देख सकते हैं कि ये उपर से अचार सुखा लग रहा है क्योंकि हमने जो तेल डाला था वो नीचे तली में बैठ चुका है अब हम इसमें इतना तेल डालेंगे जिससे कि ये अचार पूरी तरह से तेल में डूबा रहे हमने इसमें इतना तेल डाल दिया है जिससे कि सभी आम के टुकरे तेल में डूब चुके हैं और इसमें मुझे एक लिटर तेल डालना पड़ा है क्योंकि मैं 3 kg आम का अचार त्यार कर रही हूँ अब मर्तबान का ठकन लगा देंगे और इसे एक मेने के लिए धूप में रख देंगे आम का स्वादिष्ट अचार बिलकुल त्यार हो चुका है ये 25-26 दिन में ही बनके त्यार हो गया है क्योंकि आजकल धूप बहुत अच्छी आ रही है और ये अचार एक बार बनने के बाद अगर आप साफ सफाई से रखेंगे मॉइस्टर से बचा कर रखेंगे तो सालों साल तक खराब नहीं होता दोस्तों आपने हमारा आजका एपिसोर देखा होगा और उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारा वेंजन पसंद आया होगा अगर आपको हमारी रेसिपेस पसंद आ रही है तो आप हमारे चैनल वेंजन पार्टी को लाइक करें शेयर करें और इसे सब्स्क्राइब करें सब्सक्राइब का बटन दबाते वक्ट बैल आइकन को भी जरू लिट करें जिसे कि हमारी सभी रेसिपेस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके अगली कड़े में एक नए विजन के साथ फिर से मुलाकात होगी नमस्कार